Hello and welcome friends और आप सभी के एक बार फिर से स्वाकत Android एक चैनल पर और फ्रेंज आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं Samsung के Android 10 or 1 UI 2.0 के कुछ unique features के बारे में जो नए improvement हुए या changes हुए हैं उनके बारे में आज इस वीडियो में discuss करेंगे अगर आपको मालूब नहीं है तो मैं आपको बता दू एंड्रोइड पाय ऐसा बीटेंड यह कंदर रिलीज हो चुका है Samsung के S10 series के लिए Samsung के S10, S10 Plus, S10e लगबग 2GB का असपास के update फाइल थी आप बीट पर sign-in किस तरी किसे कर सकते हैं कैसा आपको 10 और 1 UI 2.0 मिलेगा उसको पर मैंने dedicated video बनाई हुई है अगर आपको देखने है तो मिलीका आपको लिए दिस्क्रिप्शन में दे दूँ आप वहां से देखे अपने डिवाइस को बीट में sign-in कर सकते हैं तो यहां पर बात करें सबसे पहले change के बारे में तो फिर यहां पर samsung सबसे पहले change किया आपने device care में आपने device care में पहले दिवाइस में पहले samsung के एक Android 10 के उपर जो की रॉन कर रहा है वो निए 2.0 को पर S10 प्लस और समसंग का S10 रॉन कर रहा है वन यह वरिजन 1.1 के अंदर यहां पर आप देख सकते हैं complete different UI देखने को मिलता है इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर यानि के बहुत जादा चेंज है मैं कर दिया है Android 9 के comparison में Android 10 के अंदर और इतना ही नहीं है पर आपको कुछ और भी फीचर देखने को मिलता है तो यहां पर वह जो फाइल है वह हमारी डिवाइस में वापिस आ जाए तो उसके लिए समसंग ने फीचर को इंटर्ड्यूस कर रहा था जो कि ता रिकवर कर सकते हैं जो कि मेरे ख्याल से काफी अच्छा फीचर है जो कि समसंग ने एंड्रोइड टेन वाण टू पॉइंट कर रहा है इतने नहीं यहां पर समसंग ने अपने डिवाइस के अंदर जो नेविकेशन बार है या फ्रम कर सकते जो जस्टर्स थे उनमें भी लेफ्ट तरह से स्वाइब करते तो फिर हमारा जो है रिसेंट टास्क खुलते हैं जो कि हमने यह अप्लिकेशन को यह हुआ है तो समसंग ने क्या रहा है कि आप अगर राइट यह लेट से एच पे से यानिके ना कि बोटम से एच पे से अगर आप प्रते हैं राइट यह लैप तो बैक होगा और आप जो बीच का भी में से वहां पर याप स्वाइप करते तो आप सिदर हivalं स्कोर्ट की पर जाए Jeए और चानीच Васथ करें चैनार तो फिर आपके जो इशन्ट टास्कंष और 1UI 2.0 के अंदर जो एनिमेशन से डिवाइस के वो काफे साथ स्मूथ हो गए हैं इनके कंपरेजन में और साथ जो जी प्यू पर लोट पड़ता था वो भी सैमसिंग ने काफी मिनिमाइस कर दिया है यह जो फ्रैम डॉप हमें देखने को मिलेंगे वो अब ना की ब्राबर हो गए यारी कि दिखेंगे नहीं क्योंकि जब जीप्यू ओवर्लोड होता था ओवर हीट होता था तो हमाजो डिवाइस है वह हैंग ओन स्टार्ड हो जाता था बिकोज जीप्यू ठक चुका है वह उतने पावर नहीं दे सकता है वहीट हो रहा है इस वज़े जो हमारे सकीन था था ऺंडरोड में सबसे में ज्बाप भी होती है उस में काफ सारे। में काफ़ीगी मेर्ण ऊपयते हैं वह स नहीं होते हैं युद्ध ? Samsung का जो devices है वो frame drop भी होते हैं और Samsung के smartphones काफी hang भी होते है और यही reason है Samsung ने अपने J4 Plus और J6 Plus में animations नहीं दिये हैं अगर आप Samsung के J4 Plus J6 Plus यूज़ करते हो तो अपर आप देखोगे कि डिवाइस के अंदर आपको कोई भी किसी भी तरीके का एनिमेशन दिखने को नहीं मिलते हैं जैसे कि मैं नॉर्मली देखने को मिलते हैं और एक स्मार्ट फूड के अंदर बिकूस उनका जो प्रोसेसर और इतना पावफुल नहीं है जो समसिंक की स्किन को हैंडल कर रपर यहां पर इसके अलावा ओल भी काव सारे फीचर से अगर आप उनके ओपर हैंड जोन देखने हैं जो भी होगा और बहुत जल्ली आपको जो है वो वीडियो देखने को मिल सकती है अगर वो मुझे मुझे कि उनका चुछ टिवाइस है वह एक अनिस्टेबल फॉर्मियर पर आए तो यह एक रीजन है बट मैं उन्हें फोर्स करके देखेंगा देखते हैं क्या होता है फ्लाल की वीडियो में यही आई होप आपको वीडियो पसंद आगी वीडियो चलिकती है लाइक कर देना शेयर चैनल पर ने हो तो जो सब्सक्राइब कर दो मैं मिलता हूं आपसे की जैची अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में सबस्यों मां नेक्स्ट रीडियो शाइन आओट